नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Online Study with Dk में। तो दोस्तों, पर्यावरण अध्ययन का प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। एक तरह से ये अभ्यास है आपका, आपने जितना भी पढ़ा है अब तक उसकी एक ये रिवीजन है, इवैल्यूएशन करने का कि कितने क्वेश्चन आप सही अटैम्प्ट करते हो। तो डियर वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड subscribe कीजिए मेरे YouTube चैनल को। So now friends, let's start. So first question है, मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है। कौन सी मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है इरिगेशन के लिए? काली मिट्टी, लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लेटराइट मिट्टी? तो सही आंसर जो है वो है हमारा ए ऑप्शन, काली मिट्टी। इस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? इम्पोर्टेंट सबसे बताना है कि जो पौधे का सबसे इम्पोर्टेंट अंग माना जाता है जीव चक्र में, पुष्प, जड़, पत्ती या तना। तो राइट आंसर है जीव चक्र की दृष्टि से पौधे का जो सबसे इम्पोर्टेंट जो अंग माना जाता है वो है जड़, क्योंकि वो जड़ों से ही शुरू होता है उसका जीवन चक्र। सो बी ऑप्शन राइट। केचुआ किसानों को किस प्रकार लाभ पहुंचाता है? किसानों का मित्र कहा जाता है केचुए को। हानिकारक कीटों को नष्ट करके, हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करके, उपरोक्त दोनों या भूमि को खोखला करके। तो सही आंसर जो है, केचुआ जो है मिट्टी को वो खोखली कर देता है, उसके उपयोगी बना देता है, वो कृषि के उपयोगी बना देता है उसको नरम, तो भूमि को खोखला करके। नेक्स्ट है, पृथ्वी, सॉरी, वृक्ष की आयु ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि है शाखाओं की संख्या ज्ञात करना, वार्षिक वलयों की संख्या ज्ञात करना, वृक्ष पर उपस्थित पत्तियों की संख्या गिनना या वृक्ष का व्यास या ऊंचाई ज्ञात करना। तो राइट आंसर जो है, वृक्ष की आयु अगर ज्ञात करनी है तो सबसे अच्छी विधि जो है वार्षिक वलयों की संख्या ज्ञात करना, जो तने पर होती हैं, है ना, तो वार्षिक वलयों की संख्या ज्ञात करना। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जो है कहाँ है, ये पूछे जाते हैं क्वेश्चन। न्यूयॉर्क, पेरिस, जेनेवा या लंदन। तो सही आंसर जो है डब्ल्यू एच ओ का जो मुख्यालय है वो जेनेवा में है। सी ऑप्शन इज राइट। किस पौधे के फलों को भूमि के नीचे से पाया जाता है? आलू, गाजर, मूंगफली या प्याज? तो बताना है सही आंसर, किस पौधे के फलों को भूमि के नीचे से पाया जाता है, तो वो है मूंगफली। अस्थायी कठोर जल में घुले होते हैं बेरियम सल्फेट, मैग्नीशियम व कैल्शियम के बाइकार्बोनेट, मैग्नीशियम सल्फेट या सोडियम क्लोराइड। तो राइट आंसर इज वो है मैग्नीशियम व कैल्शियम के बाइकार्बोनेट।
ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। तो एक फ़ोटो में एक व्यक्ति की और इशारा करते हुए रमन ने कहा, वह मेरे भाई की बहन की माँ की एकमात्र बेटी है। इस फोटो के व्यक्ति के साथ रमन का क्या संबंध है? तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, रमन का उससे क्या संबंध है? तो उसने जो भाई की बहन की माँ की एकमात्र बेटी है तो वो बहन कहलाती है। कमला का परिचय देते हुए महेश ने कहा है, उसके पिता मेरे पिता के इकलौते पुत्र हैं। अब महेश का कमला से क्या संबंध है? भाई, पिता, चाचा, इनमें से कोई नहीं, तो वो उसका पिता कहलाता है। रीजनिंग का क्वेश्चन है, वैसे पूछे तो नहीं जाते बट फिर भी रखे थे, तो इसका आंसर है पिता। भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या तमिलनाडु? तो कौन सा राज्य है शक्कर का कटोरा के नाम से फेमस है वो? तो वो है आपका उत्तर प्रदेश। उचित विकल्प का चयन कीजिए। बकरी का तो मेमना है, तो मेंढक का क्या होगा? टेडपोल, कच्छप, चूजा या लार्वा। तो मेंढक का कहलाता है टेडपोल, ठीक है, ये उसकी अवस्था होती है, प्रारंभिक अवस्था टेडपोल की, मेंढक की। अगला है, पुलिस जासूसी कार्यों के लिए कुत्तों का प्रयोग क्यों करती है? क्योंकि वे बहुत तेजी से दौड़ सकते हैं, क्योंकि वे पराश्रव्य तरंगों को सुन, सुन सकते हैं, क्योंकि इनकी देखने की शक्ति तीव्र होती है, क्योंकि ये शीघ्र निपुण हो जाती हैं तथा वफादार होते हैं। तो सही आंसर जो होगा डियर, क्योंकि वो पराश्रव्य जो तरंगे हैं जिनको मनुष्य भी नहीं सुन सकते, उनको ये सुन सकते हैं, तो बी ऑप्शन इज राइट. निम्न में से कौन सी साबुन की विशेषता नहीं है? शुद्ध साबुन रंगहीन होती, रंगहीन होती है, जल से हल्के होती हैं, रासायनिक विलायकों में अमिश्रणीय होते हैं या जल के साथ इमल्शन बनाते हैं। तो सही आंसर जो है, जो विशेषता नहीं है कि वो रासायनिक विलायकों में अमिश्रणीय होते हैं। दो भोज्य प्रोटीन जिनमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, बताना है किसमें प्रोटीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? सोयाबीन व अखरोट, कुछ शैवाल व अन्य सूक्ष्म जीव, मांस व अंडे, दूध व पत्तेदार सब्जियां। तो इसका सही आंसर है वो है सोयाबीन और अखरोट में सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है। दालों में भी होता है लेकिन सबसे प्रचुर मात्रा में सोयाबीन व अखरोट में होता है। वैज्ञानिकों का ऐसा विचार है कि कुछ पक्षी जानते हैं कि उन्हें कब प्रवास करना है क्योंकि वे पत्तियों के रूपांतरित रंग को देखते हैं, वायु को परिवर्तित दिशा का विश्लेषण कर सकते हैं, झील और झरनों पर गिरे बर्फ को देखते हैं या छोटे दिन के अनुसार अनुक्रिया करते हैं। तो सही आंसर है छोटे दिन के अनुसार अनुक्रिया करते हैं कि कब उनको प्रवास करना चाहिए।
पर्यावरण अध्ययन में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा होगा? डायग्नोसिस जो टेस्ट होते हैं उसके बाद उपचारात्मक शिक्षण किया जाता है। कमजोरियों का पता लगाना, उपचारात्मक सुझाव देना, कमजोरियों को दूर करना, ये उपरोक्त सभी। तो फोर्थ ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। कमजोरियों का पता लगाना बच्चों की और उपचारात्मक सुझाव देना और कमजोरियों को दूर करना, ये तीनों ही ऑप्शन सही हैं, तो डी ऑप्शन इज़ राइट. नीचे दिए गए विभिन्न स्रोतों में से कौन सा स्रोत पर्यावरण अध्ययन की विषय सामग्री का स्रोत नहीं है? नहीं है पूछा है, जो इससे मेल नहीं खाता है, वाणिज्य, भूगोल, इतिहास या राजनीति। तो देखिए भूगोल, इतिहास और राजनीति तो इससे रिलेट करते ही हैं पर्यावरण अध्ययन से ही, लेकिन वाणिज्य जो होता है ये कॉमर्स से रिलेटेड है, ठीक है, कॉमर्स को बोलते हैं वाणिज्य, तो इससे रिलेटेड ये नहीं है, तो ए ऑप्शन इज़ राइट. निम्न में से पर्यावरण अध्ययन का घटक नहीं है, भूमि, वर्षा, यातायात या जलवायु। तो जो पर्यावरण अध्ययन का घटक नहीं है, देखिए भूमि भी है, वर्षा भी है, जलवायु भी है, लेकिन यातायात नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन, ओके, तो सी ऑप्शन इज़ राइट. पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में निबंधात्मक परीक्षणों को क्या की क्या विशेषता है? जो ऐसे टाइप जो टेस्ट होते हैं, भावों का संगठन करने में, निर्माण की दृष्टि से सुगम, विस्तृत पाठ्यक्रम पर आधारित या उपरोक्त सभी। तो फोर्थ ऑप्शन सही होगा। पर्यावरण अध्ययन में जब ऐसे टाइप जो क्वेश्चन जो होती है उनकी विशेषता होती है कि भावों का बच्चे किस तरह से संगठित रूप से वो अभिव्यक्त करते हैं अपने विचारों को, निर्माण, निर्माण की दृष्टि से सुगम होते हैं वो, और विस्तृत पाठ्यक्रम पर आधारित होते हैं, मीन्स वो सारे लेसन्स में से वो इंक्लूड होते हैं। प्रकृति के पास प्रत्येक मानव की आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए पर्याप्त संपदा है, परंतु किसी के लालच की पूर्ति के लिए कुछ भी नहीं है। यह कथन किसका है? ड्यूवी, पेस्टालॉजी, गांधी जी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है वो है B option is right, Pestalozzi. राजा देश के पर्यावरण की सुरक्षा तथा उनमें सुधार करने और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा करने का प्रयास करेगा। इस संविधान संशोधन के अनुसार ऐसा कहा गया, किस संविधान संशोधन के अनुसार ये कहा गया था? तो इसको अच्छे से देख लीजिए, पूछा जा सकता है इनमें से एजुके राइट टू एजुकेशन सॉरी जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो संशोधन उसमें किए थे उनके अनुसार ये ऐसे एक्ट्स पूछे जा सकते हैं। तो सी ऑप्शन सही होगा, 1976 के संविधान संशोधन के अनुसार। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में प्रयोग में लाई जाने वाली फ्रोबेल की किंडरगार्टन पद्धति जो है शिक्षण के किस आधारभूत सिद्धांत पर आधारित है? रुचि का सिद्धांत, क्रियाशीलता अथवा करके सीखने का सिद्धांत, प्रेरणा का सिद्धांत या निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत। तो इसका सही आंसर होगा वो है क्रियाशीलता का, मीन्स बच्चे एक्टिव होकर सीखते हैं, करके सीखते हैं। तो सही आंसर है बी ऑप्शन। किसने कहा वातावरण के पूर्व अनुकूलन करने का अर्थ है मृत्यु? आवश्यकता इस बात की है कि वातावरण पर नियंत्रण रखा जाए। तो किसने आ, किसके अनुसार है ये डियर? तो वो है डीवी।
पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में खेल विधि पर आधारित पाठ्य सामग्री क्रिया कौन सी है? क्षेत्र भ्रमण, अलग अलग की मिट्टियों को इकट्ठा करना, मानचित्र इकट्ठे करना या उपरोक्त सभी। तो पाठ्य सामग्री क्रिया कौन सी है खेल विधि पर? तो डी ऑप्शन सही होगा। इसमें प्लेवे मेथड इसमें यूज़ किया जा रहा है। क्षेत्र भ्रमण भी अलग अलग की जो मिट्टियां हैं उनको इकट्ठा करना और मानचित्र इकट्ठे करना, तो ये खेल विधि पर आधारित है। पर्यावरण अध्ययन शिक्षकों शिक्षण में छात्रों की समय सारणी जो टेबल्स, टाइम टेबल जो होता है किस प्रकार की होनी चाहिए? समाज केंद्रित, अध्यापक केंद्रित, पाठ्यक्रम केंद्रित या छात्र केंद्रित? तो सही को सभी को पता है छात्र केंद्रित, चाइल्ड सेंटर्ड वो होनी चाहिए, टाइम टेबल होना चाहिए, समय सारणी। So D option is right. पर्यावरण अध्ययन शिक्षण प्राथमिक कक्षाओं में गृह कार्य से संबंधित कौन सा कथन गलत है? गलत है, नेगेटिव में पूछा है, तो देख लीजिए इसका आंसर क्या होगा। गृह कार्य अधिक मात्रा में देना चाहिए, बिल्कुल गलत है ये। गृह कार्य प्रत्येक छात्र को अलग अलग देना चाहिए, ये तो सही है, व्यक्तिगत भिन्नता को ध्यान में रखकर। और गृह कार्य छात्रों को बिना किसी सहायता के करना चाहिए, ये भी सही है। और गृह कार्य जो है विद्यालय के कार्यों की पूर्ति करे, ये भी सही है। जो क्लास में जो पढ़ाया है उसकी रिवीजन हो, तो सी ऑप्शन सही होगा, मीन्स ये गलत होगा, सी ऑप्शन इज राइट. शिक्षा मनुष्य की जन्मजात शक्तियों का स्वाभाविक सामंजस्यपूर्ण और प्रगतिशील विकास है, यह किसने कहा है? तो ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं डियर, ठीक है। तो option B is right, Pestalozzi का। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में मूल्यांकन के लिए परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का प्रकार क्या है? प्रत्यस्मरण रूप, अभिज्ञान पदरूप, ए और बी दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सी ऑप्शन सही होगा, ए और बी दोनों, मीन्स प्रत्यस्मरण रूप भी और अभिज्ञान पदरूप। पर्यावरण शिक्षा की यह अवधारणा पर्यावरण शिक्षा पर्यावरण सुरक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने का साधन है। पर्यावरण शिक्षा किसी विज्ञान अथवा विषय के अध्ययन की पृथक शाखा नहीं है। किसने प्रस्तुत की? R E Loeb, UNESCO, P E McCall या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये परिभाषाएं पूछी जा सकती है डियर, इसी वजह से बोल रही हूँ, तो थोड़ा ध्यान रखना। तो B option is right, UNESCO. निम्न में से कौन वन्यजीव संरक्षण के कार्यनीति और कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करती है? वन संरक्षण अधिनियम, राष्ट्रीय वन्यजीव राष्ट्रीय वन्य जीवन कार्य योजना, वन्य जीवन सुरक्षा अधिनियम, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो थर्टी का सही आंसर है, लास्ट क्वेश्चन है ये, राष्ट्रीय वन्य जीव राष्ट्रीय वन्य जीवन कार्य योजना, ठीक है। तो थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, तो बता दीजिए क्वेश्चन कैसे गए हैं, स्कोर अपना बता दीजिए। और एक्सप्लेनेशन मैंने कम रखी है क्योंकि ये तो आपकी रिवीजन है, आपकी तैयारी है, अंतिम तैयारी है, टेस्ट है ये आपका। सो डियर, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, तभी आपको नोटिफिकेशन आएगी। टिल then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।